हेलो दोस्तों, Minta Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ मूंगफली और बेसन से एक ऐसी नमकीन जो आप एक बार बनाओगे और दो महीने तक रख सकते हो। पूरी बरसात का मज़ा लीजिए चाय के साथ। हमने एक कप बेसन लिया है और दो कप मूंगफली ली है। ये मूंगफली हमने छीली थी, घर में रखी थी तो मैंने दो तीन दिन में इतनी मूंगफली छील पाई थोड़ी थोड़ी करके। और एक कप बेसन लिया है। ये रेसिपी बहुत जल्दी बन जाती है। सबसे पहले हम बेसन को एक बाउल में डाल लेंगे, एक बड़े से बाउल में, जिससे अच्छे से मिक्स करते बन जाए। अब एक चम्मच लेंगे अजवाइन, उसे हाथ से अच्छे से रगड़ देंगे जिससे अजवाइन का टेस्ट अच्छा आएगा। अब इसमें डालेंगे हल्दी एक चम्मच, लाल मिर्च डाल देंगे। अब इसमें थोड़ा सा हींग डाल देंगे। मेरे पास ये वाली हींग थी तो मैं उसी को डाल रही हूँ। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका एक गाढ़ा सा बैटर बना लेंगे। ये जो आज मूंगफली और नमकीन, मैं मूंगफली और बेसन की नमकीन बना रही हूँ, बहुत जल्दी बन जाती है, बनाने में बिल्कुल टाइम नहीं लगता है। अगर कोई अचानक आ जाए शाम के समय तो एक साइड आप चाय पका लें और एक साइड नमकीन बना सकते हैं, बहुत जल्दी बन जाती है। शाम की छोटी मोटी भूख मिटाने के लिए ये बहुत अच्छी नमकीन है। इसे बना करके आप डिब्बा में भर करके रख सकते हैं। जब भी आपका कुछ चटपटा और टेस्टी खाने का मन हो तो इस नमकीन को ज़रूर एक बार तो बनाना। अब हम डाल देंगे नमक, क्योंकि हम नमक डालना पहले भूल गए थे। आप उसी समय नमक डाल लेना जब आप अजवाइन और मिर्ची डालना। अब नमक को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसका गाढ़ा बैटर बनाना है, इसमें हमें ज़्यादा पानी नहीं डालना क्योंकि बेसन में बहुत कम पानी लगता है। ऐसा गाढ़ा गाढ़ा बनाएंगे। अब इसे ढक कर के रख देंगे दस पंद्रह मिनट के लिए। तब तक इसका मसाला बनाएंगे। मसाला के लिए हमने लिया है चाट मसाला, कुटा हुआ अमचूर पाउडर, जीरा पाउडर, एक चम्मच हमने लिया है चीनी पिसी हुई, लाल मिर्ची, कश्मीरी लाल मिर्च, काला नमक। सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाएंगे।
क्योंकि जो चीनी थी पिसी हुई तो उसकी छोटी छोटी गुठली बन गई हैं। ज़्यादा देर पिसी के रख दो तो गुठली पड़ जाती हैं, इसलिए उसे अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ा सा डाल देंगे हल्दी, क्योंकि हम हल्दी डालना पहले भूल गए थे। हमारा मसाला बन गया है, इसे रखेंगे अब साइड में। दस मिनट हो गए हैं बेसन को रखे हुए। अब इसमें डाल लेंगे थोड़ा सा तेल, थोड़ा सा डालेंगे खाने वाला मीठा सोडा एक चुटकी, जिससे हमारा नाश्ता बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। इसे अच्छे से मिलाएंगे। अब इसमें डालेंगे मूंगफली, इसे मिला देंगे। एक कप बेसन में हमने दो कप मूंगफली ली है। अब इसमें ज़्यादा मूंगफली हम नहीं डालेंगे, इसे मिलाएंगे। अब हम तेल गरम करेंगे। हमने सरसों का तेल लिया है, जो आप तेल खाते हो उसी से बनाएं। जब तेल हमारा अच्छा गर्म हो जाएगा तभी हम तलेंगे। एक एक चम्मच डालते जाएंगे। ये अपने आप अलग-अलग हो जाते हैं। थोड़े से जब दो तीन मिनट हो जाएं उसके बाद इसमें थोड़ा सा चम्मच चला दीजिए तो अपने आप ये अलग-अलग टूट जाएंगे। अब इसे दो तीन मिनट तक सिकने देंगे। उसके बाद एक चम्मच लेंगे और यह झरिया उससे अच्छे से इसे मिक्स कर दें। इसे क्रिस्पी होने तक सेंक लें अच्छे से। इसे कच्चा ना रखें, अच्छे से सेंक लें, क्योंकि इस नमकीन को हम जितने दिन चाहे रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होती अगर आपकी अच्छे से सिकी होगी। अब दोबारा ऐसे ही तलेंगे हम, उसे भी अच्छे से तलेंगे। चम्मच चलाते रहेंगे जिससे अच्छे से अलग-अलग हमारी मूंगफली हो जाए। जब छोटे थे बचपन में तो ये पाँच या दस की छोटा सा पैकेट आता था, बिल्कुल थोड़ी सी मूंगफली, जिसे हम masala mungfali या टेस्टी मूंगफली कहते थे। और आज मैंने घर पर बनाया है बहुत सारा, जिसे हम डिब्बा में भर करके रख लेंगे।
अब इसमें गर्मा गर्म में ही मसाला मिलाएंगे जिससे अच्छे से चिपक जाए। हमारी क्रिस्पी चटपटी टेस्टी नमकीन बनकर तैयार है। इस नमकीन को आप एक बार तो ज़रूर ट्राई करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि मेरा वीडियो आपको कैसा लगा। अगर अभी तक मेरा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। हमारी मूंगफली और बेसन की नमकीन बनकर तैयार है। केवल पंद्रह मिनट में ये नमकीन बन गई है। बनाने में बिल्कुल टाइम नहीं लगा है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।